वास्तु के हिसाब से घर कैसे बने, लेकिन वो पत्रिका नहीं दिखाते।
बिल्कुल बिल्कुल। वो जो नया घर ले रहे हैं उससे उन्हें प्रॉपर बेनिफिट्स मिल पाए, वो डायरेक्शन उन्हें बता पाऊँ कि आपका कौन कौन सी डायरेक्शन आपकी पॉजिटिव डायरेक्शंस है।
जी। हम्म हम्म। जी।
किसी इंसान की वास्तु खराब चल रही है तो क्या पूजा पाठ से उसे दूर कराया जा सकता है?
हम्म।
उसका लॉजिक जानना चाहूँगी मैं आपसे।
साउथ वेस्ट का सेप्टिक टैंक अगर आप नहीं बंद कर रहे हो और आप सोचो कि पूजा पाठ से उसका निवारण हो जाएगा, नहीं पॉसिबल है।
हाँ।
स्टेयर्स के नीचे मंदिर होना चाहिए या नहीं?
कि भाई ये बंद करो, आप खत्म हो जाओगे।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आज के पॉडकास्ट में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आमिर खान और आज का पॉडकास्ट बेहद खास आप सभी के लिए होने वाला है, क्योंकि आज के पॉडकास्ट में एक खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हैं। हर पॉडकास्ट में नए मेहमान आपके सामने लेकर आते हैं, नई नई चीज़ें आप लोगों को बताई जाती हैं। और आज का जो ये पॉडकास्ट है बेहद खास आपके लिए होने वाला है, क्योंकि आज के जो पॉडकास्ट में हम बात करने वाले हैं वास्तु को लेकर और Astro-Vastu को लेकर हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार इन दोनों में क्या डिफरेंस है और ये होते क्या है। तो इस पे चर्चा करेंगे, बात करेंगे। ये टॉपिक ऐसा है जिसके बारे में जानना हर कोई चाहता है, लेकिन नॉलेज जल्दी से हमें नहीं मिल पाती है। तो इस पॉडकास्ट में आपको ऐसा सब कुछ मिलेगा, क्योंकि हमारे साथ मौजूद है Astro-Vastu expert Esha Goel ji. Esha Goel ji, स्वागत है वास्तु आपका हमारे इस पॉडकास्ट में।
Thank you Aamir. सो देखते हैं हम इस पे आज पूरा खुल के बात करने वाले हैं वास्तु और एस्ट्रो वास्तु पे।
बिल्कुल। तो मेरा पहला सवाल सीधा आपसे यही है Esha Goel जी, जैसा आपका नाम वैसी आपकी पर्सनालिटी है।
सो
पहले तो <laughs> मैं ये कहना चाहूंगा, आपकी जर्नी कहाँ से स्टार्ट हुई?
थैंक यू.
आपको कैसे यकीन हुआ वास्तु और एस्ट्रो वास्तु पर?
मेरी जर्नी स्टार्ट हुई 2007 में।
2007, ओके।
2007 में जयपुर से मैंने स्टार्ट किया।
जी।
एंड uh, उस टाइम पे जब मैंने स्टार्ट किया तो इसको कह सकते हैं कि डेस्टिनी, डेस्टिनी इज़ कॉलिंग. मतलब वो मैंने बिल्कुल कभी नहीं सोचा था कि मैं वास्तु की फील्ड में जाऊंगी।
जी। अच्छा।
uh, मेरा जो बैकग्राउंड है वो आर्किटेक्चर का है, इंटीरियर का है, ठीक है।
ओके।
मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि मैं वास्तु को परस्यू करूंगी।
हाँ जी।
सो, उस टाइम पे 2007 में मेरे गुरुजी हैं, उनके पास मैंने uh, बहुत, मतलब ये कह लो कि बहुत मन से भी नहीं, बट मैंने सीखना शुरू किया।
जी।
तो मैंने कहा देखते हैं क्या है ये, व्हाट इज़ दिस ना।
हाँ जी।
तो उसको मैंने उसके प्रिंसिपल्स और वो उसके बारे में पूरा पढ़ना शुरू किया।
हाँ जी।
उसके बाद आ, मैंने वहाँ से स्टार्ट करके जब मैंने इसको थोड़ा-थोड़ा आ, करना शुरू किया फ्रेंड्स पे, अपने घर पे, रिलेटिव्स पे, फिर मैंने इसके रिजल्ट्स देखे।
हाँ जी। जी।
तो जब मैंने इसके रिजल्ट्स देखे तो इट वाज अ मैजिक, क्योंकि जब हमने वो चेंजेस किए तो उससे लाइफ में काफ़ी चेंजेस आए, आपके करियर ग्रोथ भी हुई, हेल्थ में भी प्रॉब्लम है तो उसमें भी आपको सपोर्ट मिला।
हम्म हम्म। हाँ जी। अच्छा।
तो वो जब वो चेंजेस मैंने देखे तो शुरू में तो मैं नहीं बोलती थी लोगों को कि इट्स वर्किंग, बट जब मैंने वो चेंजेस देखे तो मैंने लोगों को बोलना शुरू कर दिया।
हाँ जी।
आज भी मुझसे लोग पूछते हैं क्या मैम ये वर्क करता है?
हम्म हम्म।
मैंने कहा टू हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, it's a complete science.
अच्छा। Okay.
Vastu is based on five elements, it's a balancing.
अच्छा।
तो फाइव एलिमेंट्स में मतलब मैं आपको बहुत सिंपल शब्दों में बोलूँगी आमिर कि पंच तत्वों से ही हम बनते हैं और पंच तत्व में ही हम विलीन हो जाते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल। जी।
विलीन हो जाता।
हम्म।
तो जब वो पांच तत्व हमारी बॉडी को, इस पूरे आपके ब्रह्मांड को, ज़ोडिएक को पूरा रूल करते हैं, उनकी बैलेंसिंग अगर हमारी बॉडी में भी खराब होती है तो हम बीमार होते हैं।
जी।
राइट।
तो सेम चीज़ को जब हम अ, अगर आप अपने घर में या आप जो भी घर है, ऑफिस है या जो भी आपकी जगह है, अगर उसमें वो डिसबैलेंस होगा तो डेफिनेटली आपका घर भी बीमार होता है।
जी। हम्म हम्म।
तो
बिल्कुल।
राइट।
this is complete balancing of आपके five elements and your directions.
hmm hmm.
Particular direction में पर्टिकुलर एलिमेंट को हम बैलेंस करते हैं, कुछ नहीं, it's not a magic, it's a complete science.
जी।
तो कुछ नहीं कि हम कुछ ऐसा कि हम कोई मैजिक क्रिएटर हैं, हम कोई मिरेकल करेंगे, नहीं,
okay. हम्म हम्म।
राइट।
हम सिर्फ बैलेंस करेंगे।
अच्छा।
जी।
तो वो बैलेंसिंग इज इम्पॉर्टेंट.
मैम यहाँ पे मेरा एक सवाल है कि एस्ट्रो वास्तु क्या होता है, मैं आपसे जानना चाहूँगी।
हम्म। तो अभी अ, जैसे मैंने अभी बताया, तो इसके बाद मैंने जब ये वास्तु से स्टार्ट किया,
हम्म।
हाँ हाँ।
राइट।
इसमें मैं भी थोड़ा सा इसमें आपको पूरा लेके जाऊंगी।
जी।
ठीक है।
तो वास्तु से हमने स्टार्ट किया, वास्तु के प्रिंसिपल तो वही आपके कि हमारा फाइव एलिमेंट्स एंड डायरेक्शंस हो गया,
यस।
हम्म।
सराउंडिंग्स आ जाती हैं, आपका वास्तु पुरुष आ जाते हैं, ब्रह्मस्थान आ जाता है, ये सबका अपना अपना रोल है।
हाँ हाँ। हाँ जी।
बट इसके बाद जब मैंने ये इस जर्नी के बाद मैं आगे गई और मैंने फिर एस्ट्रोलॉजी सीखा, क्योंकि मुझे इंटीरियर है, वास्तु है, उसके बाद मुझे लगा कि अब मुझे एस्ट्रोलॉजी भी आना चाहिए, क्योंकि प्लैनेटरी पोजीशन भी है, आपके नाइन प्लैनेट्स भी हैं,
हाँ हाँ। अच्छा। बिल्कुल। हाँ हाँ।
राइट।
उनका भी रोल होता है आपके किसी भी प्रीमिसेस में।
हम्म।
तो वो नाइन प्लैनेट्स को मुझे कैसे बैलेंस करना है। तो अब जैसे आपने पूछा एस्ट्रो वास्तु क्या है,
हम्म हम्म।
राइट।
जी।
तो वो एस्ट्रो वास्तु तक मैं पहुंची कैसे पहले तो,
हम्म।
जी।
कि जब हमने वो वास्तु के प्रिंसिपल्स लोगों के घरों में लगाने शुरू किए तो
जी।
हम्म।
आपने नॉर्मली देखा होगा एक ही अ, जैसे नक्शों के कई फ्लोर्स बने होते हैं, या कई बार अ, दो तीन भाई हैं, वो एक ही मतलब एक ही जैसे नक्शे में दो तीन भाई अलग-अलग रह रहे हैं,
बिल्कुल। हाँ, सेम कर लेते हैं।
राइट।
बट सबको रिजल्ट्स डिफरेंट मिल रहा है।
ऐसा क्यों?
ऐसा है, वही यही तो एस्ट्रो वास्तु का रोल है।
अच्छा।
हाँ, तो
अच्छा Esha जी, मुझे हाँ ये भी पूछना था, जैसे कि अभी आपने जिक्र किया था ब्रह्म स्थान का जिक्र किया था, तो बहुत से लोगों के घर में क्या होता है कि वो ब्रह्म स्थान में सेप्टिक टैंक में, अ, सेप्टिक टैंक होता है, बनवा लेते हैं जिन लोगों को नॉलेज नहीं
हम्म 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 हम्म
हाँ।
होती है,
हम्म हम्म।
हम्म हम्म हम्म
तो फिर उस सिचुएशन में क्या करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत नेगेटिव बताया जाता है, क्या ठीक है या नहीं?
हम्म। नहीं, बिल्कुल ठीक नहीं है। आप ब्रह्म स्थान है, घर का जो सेंटर है आपका,
जी।
हम्म।
वो खुद ब्रह्मा जी का स्थान जिसको हम
जी।
राइट।
मानते हैं, ब्रह्म स्थान है। तो उसमें सेप्टिक टैंक बनाओ आप, उसमें आप कोई पिलर बनाओ आप, आप कोई भी कंस्ट्रक्शन अगर ब्रह्म स्थान में करोगे तो वो नेगेटिव ही है।
हम्म।
हम्म।
और septic tank is like that कि वो आपने वहां पर गड्ढा कर दिया,
हम्म।
हम्म।
तो हम ब्रह्म स्थान में कभी भी गड्ढा नहीं करते।
हम्म।
जी।
तो ब्रह्म स्थान इतना सेंसिटिव होता है, कोई गड्ढा नहीं करते हम वहां पर, कोई कंस्ट्रक्शन नहीं करते, हाइट क्रिएट नहीं करते। तो वो एक बीच का जो पार्ट है ना, द- ब्रह्मा जी का स्थान जिसको हम ब्रह्म स्थान बोलते हैं, वो बहुत सेंसिटिव चीज होती है, तो उसको नहीं करना चाहिए।
हम्म। अच्छा।
बट अभी हम जो इसमें बात कर रहे थे कि वास्तु और एस्ट्रो वास्तु पे, तो वो जो
जी।
हम्म।
आपका जो हर एक फ्लोर से अलग अलग रिजल्ट्स आ रहे हैं, it's a very
hmm hmm hmm.
राइट।
interesting thing.
हम्म।
तो जब मैंने ये देखा और उसके बाद मैंने देखा, लोगों ने भी मुझसे पूछा कि मैम मेरे जैसे ही नक्शा तो ऊपर वाले का भी है,
राइट।
बिल्कुल।
नीचे वाले का भी है,
हाँ।
हम्म।
प्रॉब्लम मुझे ज्यादा आ रही है, उनको तो नहीं आ रही इतनी।
जी।
हम्म।
डेफिनेटली तो वो चीज देखो, प्रॉब्लम आएगी जरूर, वास्तु के प्रिंसिपल्स में प्रॉब्लम है तो आएगी जरूर, किसी को कम तो किसी को ज्यादा।
हम्म।
वो क्यों हो रहा है?
जी।
इसमें रोल आ जाता है आपका एस्ट्रो वास्तु का, इसमें आपका रोल आ जाता है आपके प्लैनेटरी पोजीशन का।
ओके। जी।
ओके।
अब आपका जिसके नाम से घर है या जो घर के ऑक्यूपेंट्स हैं, जो उस घर में रह रहे हैं, उनकी पत्री का रोल आ जाता है, उनके ग्रहों की क्या पोजीशन है।
जी। हम्म हम्म। अच्छा।
हम्म।
अब किसी की तो चल रही है जुपिटर की दशा, किसी की चल रही है राहु की दशा, किसी की चल रही है शनि की दशा,
हाँ हाँ।
हम्म।
उनकी प्लेसमेंट्स उनकी पत्री में पर्टिकुलर क्या है। अब सेम बिल्डिंग है, सेम बिल्डिंग में वास्तु दोष है,
ओके। जी।
हम्म।
ठीक है, किसी पे उसका इंपैक्ट कम आ रहा है, किसी पे ज्यादा आ रहा है।
हाँ।
जी।
तो भाई जिसकी राहु की दशा चल रही होगी, जिसका राहु खराब होगा, जिसकी शनि की दशा चल रही होगी या किसी भी प्लैनेट की दशा चल रही होगी, और वो अगर उसकी पत्री में वेल प्लेस्ड नहीं है
हम्म हम्म। हाँ।
हम्म।
हाँ।
तो वहां से प्रॉब्लम्स एग्रीवेट हो जाती हैं।
ओके।
अब इसमें एक और भी चीज़ है, अब ये एस्ट्रो वास्तु मैंने ये आपको जो ये ना छोटी सी सुनने में बहुत छोटा है,
जी जी।
हम्म।
इसका रोल बहुत बड़ा है।
ओके।
हम क्या करते हैं, जो ऑक्यूपेंट्स हैं उनकी पत्री, उनके उनके ग्रहों की पोजीशन और आपके वास्तु दोनों को मर्ज करते हैं।
हाँ हाँ।
मान लीजिए आमिर एक एग्जाम्पल ले लेते हैं,
यस।
हम्म।
आपकी पत्री में आपका जो सूर्य है वो वीक है, ठीक है,
ओके।
हम्म।
हमने ले लिया। अब ये नाइन प्लैनेट्स में से कोई भी प्लैनेट हो सकता है, हमने सूर्य ले लिया, आपका वीक है।
ठीक है। हाँ जी।
अब वो जो सूर्य आपका वीक है, मुझे आपके घर में उसको एज अ रेमेडी स्ट्रॉन्ग करना है जिससे कि आपको उसके प्रॉपर बेनिफिट्स मिल जाए।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो मैं कहाँ जाऊंगी? मैं आपकी ईस्ट की डायरेक्शन में जाऊंगी। आपकी ईस्ट की डायरेक्शन आपकी सन की डायरेक्शन है।
ओके।
आपकी पत्री में जो सन जो वीक है उसको अगर मैं आपके घर में आपकी ईस्ट की डायरेक्शन में एक्टिव कर देती हूँ तो आपको उसके बेनिफिट्स मिलने शुरू हो जाएंगे।
हाँ हाँ। जी।
तो this is balancing, this is astro vastu.
Okay.
Again हम बात बैलेंसिंग पे ही कर रहे हैं, मैं बैलेंसिंग के अलावा कोई बात ही नहीं करती।
की हाँ हाँ हाँ। जी।
तो हम बात अब कर रहे हैं बैलेंसिंग क्या, हम वास्तु और आपका एस्ट्रो साथ में बैलेंस कर रहे हैं।
जी।
हम्म।
तो प्लानिटरी पोजीशन है। कई बार अब इसमें जो एस्ट्रो वास्तु का रोल आ जाता है, इसमें यह भी होता है कि कौन सा घर किसको सूट करेगा,
जी जी जी। हाँ।
राइट।
कौन सी डायरेक्शन किसको सूट करेगी।
राइट।
नॉर्मली लोग आज भी नॉर्थ और ईस्ट की तरफ ब्लाइंडली भाग रहे हैं,
हम्म।
बिल्कुल।
है ना, मगर सबको ना तो नॉर्थ सूट कर रहा है ना तो ईस्ट सूट कर रहा है। क्यों? अभी ये मेरा एक रीसेंट मेरी केस हिस्ट्री है, तो ये मेरा एक बाहर यूएस के क्लाइंट है,
जी।
हम्म।
उनका मेरे पास उनका वो एस्ट्रो वास्तु मैं चेक कर रही थी, तो ही से उनकी पत्री मैंने देखा उनका सूर्य नीच का था।
ठीक है।
ओके।
समबडी सजेस्टेड कि तुम ईस्ट फेसिंग घर ले लो, तुम्हारा बैलेंस हो जाएगा।
हाँ।
How how it can be possible कि अगर सूर्य आपका नीच का है तो आपको ईस्ट की डायरेक्शन कभी नहीं प्रॉपर रिजल्ट्स देगी।
जी।
अगर आपका बुध आपकी पत्री में प्रॉब्लमेटिक है तो आपको नॉर्थ नहीं लेना चाहिए। तो बात सिर्फ इतनी सी है कि सारी डायरेक्शंस अच्छी हैं और सारी डायरेक्शंस खराब है, किसको क्या सूट करने वाला है वो बहुत बड़ी चीज है,
हम्म हम्म। पत्रिका
हम्म।
बहुत
इंपॉर्टेंट होती है।
Very.
ज्यादा। तो that is astro vastu ना।
एक्चुअल में ना अधिकतर जब देखते हैं Esha जी कि पत्रिका से ना लोग जानते हुए डायरेक्ट ये पूछने की कोशिश करते हैं कि वास्तु के हिसाब से घर कैसे बने, लेकिन
हम्म।
बिल्कुल
वो पत्रिका नहीं दिखाते हैं।
Right. हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक एस्ट्रो वास्तु से अगर हम कंसल्ट करते हैं, जैसे कि आपसे अगर कंसल्ट किया जाए, तो
हम्म।
Right.
आप पत्रिका के हिसाब से प्रॉपर बताती हैं?
अगर मुझसे कोई कंसल्ट करता है तो प्रोसेस ही यही होता है
जी।
राइट।
कि हम सबसे पहले आपकी जो डिटेल है,
हाँ।
हम्म।
जो जिनके नाम से घर है और जो घर के मेन अर्निंग मेंबर है, एटलीस्ट उनकी पत्री तो मेरे पास हो,
जी। ओके।
जी।
तो कि मैं उनको उस घर से करियर में ग्रोथ भी दे पाऊँ, उनके हेल्थ बैलेंस कर पाऊँ, वो जो नया घर ले रहे हैं उससे उन्हें प्रॉपर बेनिफिट्स मिल पाए, वो डायरेक्शन उन्हें बता पाऊँ कि आपका कौन कौन सी डायरेक्शन आपकी पॉजिटिव डायरेक्शंस है, इन डायरेक्शन से हमें बेनिफिट लेने हैं, इन डायरेक्शंस की आप एंट्री देख सकते हो, कौन सी डायरेक्शंस आपकी सेंसिटिव डायरेक्शंस हैं, इन डायरेक्शंस को आप किस तरह से यूज करो या आप अपने घर में किस तरह से एक्टिवेट करो।
जी। हम्म हम्म। जी। ठीक है। जी। ठीक है।
इन डायरेक्शंस में आपके वॉशरूम नहीं होने चाहिए, इन डायरेक्शंस में आपका ये कलर नहीं होना चाहिए, अगर होगा तो आपको प्रॉब्लम नॉर्मल से ज्यादा होगी।
हम्म।
ओके।
आमतौर पे ना Esha जी हम ये भी देखते हैं एंट्रेंस की जैसे अभी आपने बात करी थी कि जैसे अगर कि- कोई घर है पर्टिकुलर घर में अधिकतम देखते हैं अब आज के डेट में ना दो दो गेट्स बना लेते हैं एंट्री के लिए कि हम इधर से भी जा सकते हैं इधर से भी जाते हैं, तो वो सही रहते हैं वास्तु के हिसाब से या नहीं, उनको कैसे पता लगाया जाए?
हम्म। हम्म, हम्म। नहीं, देखिए कई बार ऐसा भी आमिर हो भी सकता है कि लकीली आपका जो, अ, जो चार्ट है या आपकी दशाएं इतनी फेवरेबल चल रही है कि दोनों एंट्रीज आपने बहुत बढ़िया बना रखी हैं,
जी। जी।
राइट।
मगर कई बार ऐसा भी है कि एक एंट्री पॉजिटिव है, एक एंट्री नेगेटिव है, आप पॉजिटिव के साथ नेगेटिव एंट्री भी यूज कर रहे हो तो वो आपको उस घर से बेनिफिट उतने मिल नहीं पा रहे जितने उस
हाँ।
मिलने
पॉजिटिव एंट्री के मिलने चाहिए थे, क्योंकि आपने नेगेटिव एंट्री भी खोल दी। ये तो ऐसे हो गया कि मतलब आपने एक आपको सूट करने वाले डायरेक्शन, मान लीजिए आपको ईस्ट की डायरेक्शन ही सूट कर रही है और आपने साथ में एक साउथ वेस्ट का गेट भी खोल रखा है, ठीक है, तो आपको बेनिफिट्स तो आ रहे हैं इसकी डायरेक्शन से, मगर साउथ वेस्ट जो डायरेक्शन है मेरी स्टेबिलिटी की,
हाँ जी। ठीक है। हाँ।
राइट।
जो बंद होनी चाहिए थी, वो आपने खोल दी तो जितना आ रहा है उतना ही बाहर जा रहा है।
जी। वो जा रहा है,
हम्म।
तो बिल्कुल।
रुक नहीं पा रहा।
मैम जैसे कि
Esha जी आप
ओके।
<laughs> ओके, मेरा सब
पूछो।
क्वेश्चंस बहुत हैं क्योंकि।
<laughs> बिल्कुल रुकना नहीं है ऑफ कोर्स। तो अ, जैसे हम एस्ट्रो की बात कर रहे थे तो मुझे जानना है कि जैसे एस्ट्रो वास्तु की अगर बात करें तो पूजा पाठ से क्या उसको दूर कराया जा सकता है? अगर आपको वास्तु दोष है, किसी इंसान की वास्तु खराब चल रही है, तो क्या पूजा पाठ से उसे दूर कराया जा सकता है?
हम्म।
उसका लॉजिक जानना चाहूंगी मैं आपसे।
हाँ, अब इस पे ना मुझे एक और केस हिस्ट्री याद आ गई।
<laughs>
मेरी एक ल- लखीमपुर का है ये, आ, आसाम का।
ओके।
हम्म।
तो उनका मेरे पास फ़ोन आया था कि हमारे अ, घर में अ, अभी आपने सेप्टिक टैंक की बात की थी, है ना,
जी।
जी।
तो वो सेप्टिक टैंक उनका बना हुआ था साउथ वेस्ट की डायरेक्शन में।
ओके।
एंड वो ही सेड कि हमें पंडित जी ने बोला है कि आपका पितृदोष है और इसकी आपको पूजा करानी पड़ेगी और ढाई लाख रुपए का खर्चा आएगा।
हाँ। अच्छा।
ठीक है, तो मैंने कहा बिल्कुल आप पूजा ज़रूर कराइए, पूजा पाठ अच्छी बात है,
जी।
हम्म।
बट आप जब तक आप उस चीज़ का सोल्यूशन नहीं करोगे, वो साउथ वेस्ट का सेप्टिक टैंक अगर आप नहीं बंद कर रहे हो
हम्म।
हाँ।
और आप सोचो कि पूजा पाठ से उसका निवारण हो जाएगा, नहीं पॉसिबल है, वो बंद आपको करना ही पड़ेगा।
राइट।
जी।
साउथ वेस्ट का आपका अ, ब्रह्म स्थान का और साउथ वेस्ट का, ये दोनों चीज़ें इतनी ज़्यादा नेगेटिव होती हैं।
जी।
हम्म।
साउथ वेस्ट का सेप्टिक टैंक अगर आपने गलती से बना लिया तो आप ये सोच लो कि आप खत्म हो चुके हो, वो आप भर नहीं पाओगे, आप डेप्थ्स में जा रहे हो।
जी। अच्छा। हम्म हम्म।
सेम आपका ब्रह्म स्थान का भी, तो वो डेप्थ्स आप कभी भी, मतलब आप उस घर में आने के बाद आपकी चीजें down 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 down, मतलब इतना भी मौका नहीं मिलेगा आपको कि आप उभर पाओ।
जी। हम्म हम्म,
Right.
ओके।
तो वो चीज़ें आपको, वो जो सेप्टिक टैंक है, आपकी जो डायरेक्शंस हैं, वो बहुत सेंसिटिव होती हैं, उनको हमें प्रॉपरली यूज़ करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म।
तो अब आप जो पूजा पाठ की बात कर रहे हैं,
जी।
हम्म।
पूजा पाठ से ग्रह दोष कम होता है, मगर वास्तु अगर आपको बैलेंसिंग करनी है तो वो पर्टिकुलर डायरेक्शन में आपको करना पड़ेगा।
जी।
Right.
अब ये पूजा पाठ हो, नॉर्मली लोग फेंगशुई भी कर रहे हैं, नॉर्मली लोग पिरामिड्स भी कर रहे हैं।
हाँ। जी।
हम्म।
कई बार मैंने ऐसा भी सुना है, बाहर के ही क्लाइंट्स हैं,
जी।
हम्म।
कि हमारा आ, मेरा नॉर्थ ईस्ट का टॉयलेट है, समबडी सजेस्टेड कि कोई पिरामिड आते हैं आप पीछे से लगा दो, एनर्जी ब्लॉक हो जाएगी।
बहुत मैंने ऐसे केसेस सुने और देखे भी हैं मैंने Esha जी, एक्चुअल में मैंने ये देखा है
Yeah.
हाँ, मगर ये कैसे पॉसिबल है?
लोगों के घरों में।
मैंने उन्हें बोला आपका मन है आप लगाइए,
हाँ।
हम्म।
बट वो पॉट आपको बंद करना ही है।
जी।
नॉर्थ ईस्ट की जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन आपकी पूजा पाठ की डायरेक्शन है।
Okay.
और जहां हम बात करते हैं टॉयलेट की, जहां हम बात करते हैं सीट की, तो मैं सिर्फ सीट की बात कर रही हूँ, पॉट की, मैं नहाने की जगह की बात नहीं कर रही हूँ।
जी। बिल्कुल।
तो उसमें आप जब सीट की बात करते हो तो that is disposal thing, that is the
hmm hmm.
Hmm.
disposal area.
हम्म।
Right.
तो वो क्या एक गड्ढा है, आप जितनी बार
जी।
Hmm.
यूज करते हो, डिस्पोजल के लिए यूज करते हो, फ्लश करते हो, तो वो आपकी उस डायरेक्शन से मिलने वाले बेनिफिट सारे फ्लश आउट हो रहे हैं। तो उसके आप उस जगह के जो एट्रीब्यूट्स हैं आपने खुद खत्म कर दिए।
हम्म हम्म।
और
हम्म हम्म,
Right.
आपके घर की सबसे ज्यादा पॉजिटिव डायरेक्शन है नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन।
जी।
Right.
नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन में अगर आपने पॉट लगा दिया जो कि पूजा पाठ की डायरेक्शन है, तो आप ये सोच लो कि उस घर में फिर क्या होने वाला है।
हाँ हाँ।
परीश हाँ, परीशा जी, अभी आपने कहा कि हर इंसान की हर डायरेक्शन सूट नहीं कर सकती
आम जी जी बिल्कुल कंटिन्यू।
हाँ।
है। जैसे नॉर्थ ईस्ट आप कह रहे हो पॉजिटिव होती है, पर क्या पता मेरे लिए वो सूटेबल ना हो, मेरे लिए वो पूजा पाठ के लिए ना बना हो, तो ये जानना चाहूँगी।
हम्म। हम्म। नहीं, ये ऐसा नहीं है।
हम्म।
एक्चुअली क्या होता है कि वो पूजा पाठ के लिए ना बनाओ ऐसा नहीं है, वो तो
हाँ।
हम्म।
प्रिंसिपल्स हैं, वो तो वास्तु के प्रिंसिपल्स हैं।
Right.
वो वास्तु पुरुष का हेड नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन में है,
बिल्कुल।
Okay.
ईशान कोण है, उस डायरेक्शन का प्लेनेट जुपिटर है, तो वो सारी चीजें जब नॉर्थ ईस्ट के डायरेक्शन में है तो that is the positive direction of your
Hmm. Right.
hmm.
Okay.
house, वो सबके लिए है।
Hmm. Right.
जी।
तो अनुष्का वो सबके लिए, मतलब आपके लिए, मेरे लिए, अंशिका के लिए, आमिर के लिए, सबके लिए है।
Right.
जो भी ये देख रहे हैं, मतलब वो नॉर्थ ईस्ट के वो प्रिंसिपल्स हैं।
जी।
Hmm.
तो वो आपकी वो, हाँ ये जरूर हो सकता है कि मेरा एस, मेरा जो एस्ट्रो चार्ट है वो इतना स्ट्रांग है कि मुझे वो नॉर्थ ईस्ट का टॉयलेट हार्म नहीं कर रहा है।
जी।
Okay. Right.
नॉर्मली आज के डेट में मेरे पास लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए जो आते हैं, कई बार मेरे पास कई लिंक्स आते हैं, मैम देखो मैंने इसमें ये सुना कि
Hmm.
हम्म।
मुझे तो कैंसर ही हो जाएगा, मेरे आपकी नॉर्थ ईस्ट की टॉयलेट है आपको कैंसर हो जाएगा।
जी। हाँ।
Right.
ऐसा ज़रूरी नहीं है। मेरे बहुत सारी केस हिस्ट्रीज हैं जिसमें नॉर्थ ईस्ट की टॉयलेट में भी मैंने देखी है, मैंने साउथ वे आपके साउथ वेस्ट की एंट्रीज भी देखी है, नो डाउट,
जी। जी।
Hmm.
नॉर्थ ईस्ट के किचन भी देखी है। तो देखिए रेशो ज़्यादा है, मैं कहूँगी कि ये रेशो आपका 80-20 है, 80% प्रॉब्लम आती ही है, 20% नहीं आती, बट आपका रोल आपके एस्ट्रो का ज़रूर है इसमें।
जी। हम्म हम्म।
तो आप ये बिल्कुल 100% नहीं कह सकते कि नॉर्थ ईस्ट का टॉयलेट है तो आपको कोई कैंसर होगा ही या बड़ी बीमारी
जी।
जी।
होगी ही। नौ, नौ, ध्यान आपको जरूर रखना चाहिए नॉर्थ ईस्ट और नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट। अभी
हाँ, हाँ।
जी।
भी लोग नॉर्थ ईस्ट पे फोकस कर रहे हैं, बट आपका नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट की भी एक ऐसी डायरेक्शन है जो कि डायरेक्शन ही आपकी हेल्थ की है,
जी। जी।
Okay.
धनवंतरी की डायरेक्शन है, वहां भी अगर आप पॉट लगा रहे हो तो भी प्रॉब्लम्स आती हैं।
आमतौर पे ये भी होता है ए, बिल- जी अंशिका।
Esha जी अ, मैं एक चीज़ ना इससे रिलेटेड पूछना चाहूँगी, जैसे कि पूजा की जब भी अगर हम अभी बात कर रहे हैं तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि जो स्टेयर्स होते हैं
हाँ, हाँ।
हम्म।
उसके नीचे का जो स्पेस है उसे बचाने के लिए, उसको यूटिलाइज करने के लिए वहाँ पर मंदिर भी लगा देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्या स्टेयर्स के नीचे मंदिर होना चाहिए या नहीं?
बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
Hmm.
स्टेयर के नीचे मंदिर से ज्यादा तो मैंने लोगों को टॉयलेट्स बनाते हुए देखा है।
बिल्कुल।
Hmm. राइट.
हाँ जी।
ठीक है ना, वो एरिया खराब हो रहा है हमारा, हमने टॉयलेट बना लिया।
हाँ, यूटिलाइज करना होता है जी।
Hmm.
जी।
तो आपने जहां स्टेयर्स के नीचे टॉयलेट बनाया, मंदिर बनाया, आपने कोई आ, आपका इन्वर्टर लगा दिया उस स्पेस को यूज करने के लिए, तो वो नेगेटिव ही है।
हम्म, हम्म।
उन वॉशरूम्स में वो मैंने पूरे खाली करवा के, वो बिल्कुल क्लीन करा के उनमें ताले लगवाए हैं कि भाई ये बंद करो, आप खत्म हो जाओगे। स्टेयरकेस के नीचे कुछ नहीं बनाना है। और मंदिर की जहां तक आप बात कर रहे हो, मंदिर है भगवान का स्थान है, आप उसके ऊपर सीढ़ी से ऊपर चढ़ रहे हो, मंदिर का आपने सीढ़ी के नीचे बनाया है,
जी। हम्म।
जी।
जी।
Right.
बिल्कुल गलत है। एक भगवान की एक डेडिकेटेड जगह होनी चाहिए घर में। बहुत छोटा सा मंदिर हो, मैं नहीं कह रही हूँ आप बहुत बड़ा मंदिर लगाओ,
जी।
Right.
बट वो एक डेडिकेटेड प्लेस होना चाहिए जो कि नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन डेडिकेटेड है घर में। नॉर्थ ईस्ट हो सकता है, आपका ईस्ट हो सकता है, आपको ईस्ट भी नहीं तो वेस्ट हो सकता है, मगर इसके अलावा और कोई डायरेक्शन नहीं होती मंदिर की। अब आप जब मंदिर की बात कर रहे हो तो मंदिर लोग नॉर्मली ईस्ट समझ के साउथ ईस्ट में भी बना रहे हैं।
हम्म।
Hmm.
जहां साउथ ईस्ट में आपका मंदिर बनता है, तो ये व्यूअर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, साउथ ईस्ट में या ईस्ट साउथ ईस्ट में अगर आप मंदिर बना रहे हो तो
जी।
जी।
ऐसे घर में एक्सीडेंट्स बहुत ज्यादा होते हैं, एक्सीडेंटल डेथ भी होती हैं।
Okay.
तो वो चीज आपको ध्यान रखनी बहुत जरूरी है कि आप थोड़ा सा चेक करके, प्रॉपर डायरेक्शंस चेक करके, आधी अधूरी नॉलेज के हिसाब से मत कीजिए।
जी।
हर चीज का एक डेडिकेटेड प्लेस है, उसको उसी जगह पे बनाना ठीक होता है।
बिल्कुल।
तो उसके नीचे हम क्या बना सकते हैं, क्योंकि स्पेस लोगों को चाहिए होता है, ऑक्यूपाई करना होता है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें घर में होती हैं, तो स्टेयर्स के नीचे क्या बनाएं जिससे कि स्पेस भी ऑक्यूपाई हो जाए?
हाँ। अंशिका, स्टेयरकेस का जो नीचे का एरिया है, पहली बात तो डिपेंड करेगा जब हम घर की ग्रिडिंग करते हैं वो डायरेक्शन क्या आ रही है।
ओके।
दूसरा, मैं तो यही आपको सजेस्ट करती हूँ कि स्टेयरकेस के नीचे का एरिया आप किसी भी चीज़ के लिए यूज मत कीजिए, उसको क्लीन रखिए, ब्यूटीफाई कर लीजिए।
अच्छा, जी। हम्म।
आपका इंटीरियर भी तो चाहिए हमें।
Right.
घर अगर सुंदर नहीं होगा तो घर में रहने का मतलब क्या है?
राइट।
Hmm.
क्यों मैंने ये सारी चीज़ों को क्लब किया है?
ऑब्वियसली।
क्यों हम, मैं इंटीरियर वास्तु भी करती हूँ, क्योंकि घर एक सिंपली हम क्या नॉर्मली गए, वास्तु वालों ने क्या किया, आपने कहीं लाल बल्ब लगा दिया, कहीं हरा बल्ब लगा दिया, कहीं हरा कलर करा दिया, कहीं नीला रंग करा दिया, वो घर नहीं होता, वो रहने लायक जगह नहीं होती, वो वास्तु हुआ नहीं आपका, वो डिजास्टर हो गया, आप उस घर में रह नहीं पाओगे, ठीक है ना।
हम्म। जी।
तो उसको बैलेंस करो ना आप, बैलेंस जैसे अब आपका जो नॉर्थ की डायरेक्शन है, ईस्ट की डायरेक्शन, अब नॉर्थ की डायरेक्शन ही है, नॉर्थ की डायरेक्शन मेरी वाटर एलिमेंट की डायरेक्शन है,
जी।
Hmm.
कलर मेरा ब्लू है, ठीक है।
हम्म।
तो आपको ये नहीं है कि सारी वॉल्स पे ब्लू कलर करना है, आपका व्हाइट या क्रीम कलर से उसको आप बैलेंस करो, साथ में आप ब्लू कलर के कुशन्स ऐड अप कर सकते हो, कुछ पेंटिंग ले सकते हो। अब वाटर एलिमेंट है तो कुछ वेवी पेंटिंग ले सकते हो, कुछ वाटर बेस्ड पेंटिंग ले सकते हो। इस तरह की चीज़ों से बैलेंस की जाती हैं चीज़ें, तो ताकि घर ब्यूटीफाई भी हो जाए।
तो वास्तु में जो है रंगों का और पेंटिंग्स का क्या इंपॉर्टेंस है?
हाँ, मैं वही उसी पे यही बता रही थी कि रंगों का बहुत महत्व है, ठीक है।
Right.
अगर आपने गलत दिशा में या गलत, अभी मैंने अब बैलेंसिंग की ही बात कर रहे हैं हम,
इसमें भी।
Hmm.
हाँ बिल्कुल, एवरीथिंग इज बैलेंसिंग, क्योंकि कलर्स अब आपके साथ वही फाइव एलिमेंट्स हैं, हर एक एलिमेंट का एक कलर होता है।
Right.
जी।
वाटर का कलर ब्लू है तो फायर का कलर रेड है, ठीक है।
राइट।
अब अगर मैंने आपकी नॉर्थ की डायरेक्शन में जिसका जो एलिमेंट है वाटर है, उसमें मैंने अगर फायर के कलर्स लगा दिए, मैंने रेड कलर एड ऑन कर दिया, आप मान लीजिए कि नॉर्थ की डायरेक्शन से मेरी जितनी अपॉर्चुनिटीज आनी है, नॉर्थ की डायरेक्शन मेरी अपॉर्चुनिटीज की करियर की डायरेक्शन है, तो वो सारी की सारी वहीं बर्न हो रही हैं। नॉर्थ की डायरेक्शन में अगर आपकी किचन बनी हुई है वो भी फायर एलिमेंट है, तो वो जितनी भी अपॉर्चुनिटीज आएंगी वो वहीं बर्न हो
Hmm.
हम्म।
जाएंगी। वाटर और फायर का क्लैश बनेगा जिससे कि उसमें हेल्थ इश्यूज भी क्रिएट होंगे। तो कलर्स का अपना रोल है। तो हर एक डायरेक्शन में अगर फायर एलिमेंट है तो आप थोड़ा सा रेड कलर के साथ, रेड कलर स्कीम के साथ, not exactly red, again आपका मुझे इंटीरियर नहीं खराब करना है, तो वो कुछ रेड कलर स्कीम हो सकती है।
जी। हम्म हम्म।
मेरा नॉर्थ है तो कुछ ब्लू कलर स्कीम हो सकती है। अगर आपका साउथ वेस्ट है तो येलो कलर स्कीम के साथ आप जाओ। मेरा नॉर्थ वेस्ट है, वेस्ट है तो व्हाइट के साथ आप जा सकते हो, क्रीम के साथ आप जा सकते हो। तो हर एक डायरेक्शन के हिसाब से हमें कलर्स को
Right.
जी।
बैलेंस करना है। अब पेंटिंग्स की बात कर लेते हैं।
हम्म।
अब मेरे को हर डायरेक्शन में पेंटिंग्स के तो मतलब आई लव पेंटिंग्स, क्योंकि पेंटिंग्स से ही हम घर में एक जान डालते हैं।
बिल्कुल।
कई घरों में मैं जाती हूँ, दीवारें बिल्कुल खाली हैं, वो इतना सूनापन लगता है, आपके जीवन में सूनापन लेके आता है।
हाँ।
तो एक पेंटिंग लगाओ ना, बिल्कुल लगानी है।
जी।
तो वो पेंटिंग अब नॉर्थ की डायरेक्शन जैसे मैं आपको बता चुकी हूँ, कुछ वेवी, कुछ वाटर की पेंटिंग। अब आधी अधूरी नॉलेज क्या कहती है, आपने रुका हुआ पानी की पेंटिंग एक लगा ली नॉर्थ की डायरेक्शन में,
हाँ।
हम्म।
लगाते हैं लोग, तो वो रुका क्या, वो आपकी अपॉर्चुनिटीज भी रुक जाएंगी, वो फ्लो की डायरेक्शन है, चलते रहने वाली चीजें होनी चाहिए।
जी।
अब आपकी साउथ की डायरेक्शन है, आप कुछ रेड कलर एड ऑन करो ना, you will get the fame.
Hmm hmm.
Right.
Red colour आप ऐड करो, उससे रिलेटेड आपकी कुछ फायर, अब आपका साउथ ईस्ट का अगर वॉशरूम आ गया है, कोई डिफेक्ट है, तो हम कुछ फायर लैम्प्स ऐड करते हैं, कुछ इस तरह की चीज़ें कि उस डायरेक्शन में मेरी फायर एक्टिवेट हो पेंटिंग्स के थ्रू।
हम्म हम्म। जी।
जी।
अब वेस्ट की डायरेक्शन है, मैनिफेस्टेशन की डायरेक्शन है, गेन्स की डायरेक्शन है, उस डायरेक्शन में अगर आपको मुझे वेस्ट की डायरेक्शन से बेनिफिट चाहिए, कैमल बहुत अच्छा आ, काम करते हैं, मेहनती है, सबसे ज़्यादा मेहनती
हम्म हम्म हम्म। जी।
हम्म।
होता है, तो आपके कॉइन्स हम रखवा सकते हैं, कुछ इस तरह की हर एक डायरेक्शन की अलग अलग पेंटिंग्स होती
हम्म हम्म। जी।
तो
राइट।
हैं, तो आप कर सकते हो।
Esha जी, जी जैसे कि आपने बताया कि घर का इंटीरियर बहुत हमारे लिए ज़रूरी है।
हम्म। बिल्कुल।
अब एक बात करते हैं कि वर्क प्लेस, क्योंकि घर से ज़्यादा समय हम वहाँ पर भी दे रहे हैं, तो वहाँ का इंटीरियर या कलर स्कीम या ये सारी चीज़ें हमें किस तरह से अफेक्ट करती हैं?
हम्म। हम्म।
क्या वहाँ का भी अफेक्ट करता है?
बिल्कुल। बिल्कुल। आप वर्क प्लेस नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली लोगों की क्या दिक्कत आती है कि मैं घर में आया और मुझे नेगेटिविटी फील हुई,
जी।
हम्म।
ठीक है, मैं वर्क प्लेस में मैंने पैर रखा और मुझे मतलब मन ही नहीं लगता काम करने में,
राइट।
हम्म।
तो वो डेफिनेटली वो आपके वर्क प्लेस की एनर्जीज है ना।
हम्म।
तो वर्क प्लेस अगर आपका गलत बना हुआ है, वर्क प्लेस में आपके अगर कलर्स गलत लगे हुए हैं, आपकी सिटिंग पोजीशन अगर गलत है, ठीक है ना, सिटिंग पोजीशन बहुत मैटर करती है, आप कौन से जोन में बैठ रहे हो, क्या फेसिंग बैठ रहे हो, आपकी कलर्स क्या हैं, ये सब चीजें मैटर करेंगी तो आपका काम करने में मन लगेगा। अगर चीजें बैलेंस होंगी, अगर चीजें बैलेंस नहीं होंगी तो काम करने में मन लगेगा नहीं। उसके बाद आप जब घर जा रहे हो, अगर घर मेरा बैलेंस नहीं है तो घर में आपका मन नहीं लगेगा।
हम्म।
हम्म।
अब अगर मेरा बेडरूम ही किसी ऐसे जोन में बना हुआ है, या मेरा जो ऑफिस है ईस्ट साउथ ईस्ट की डायरेक्शन में बना हुआ है, जो कि डायरेक्शन ही एंग्जाइटी की है,
हम्म।
जी।
हम्म।
तो वहाँ आप कैसे, आप कैसे बैठ के काम कर पाओगे? अगर मेरा बेडरूम ही ईस्ट साउथ ईस्ट का है, आपको नींद ही प्रॉपर नहीं मिलने वाली है।
हम्म।
जब नींद प्रॉपर नहीं मिलेगी तो आप काम कैसे करोगे? तो दोनों कनेक्टेड है, आपका वर्क प्लेस भी आपके हिसाब से होना चाहिए और आपका घर भी,
हम्म।
जी।
तो बैलेंस करो सब चीजों को।
तो Esha जी, जैसे कि घर का तो हम कर सकते हैं, वो हमारे हाथ में है, अब वर्क प्लेस पर नहीं कर सकते, तो उस चीज़ को
जी।
Of course.
कैसे बैलेंस करें? अपनी डेस्क जो है उस पर क्या चीज़ें हम ऐड करें कि हमारा जो है एंजाइटी लेवल है या जो चीज़ें अफेक्ट कर रही हैं वो ना करें?
एक्चुअली इसमें बस इतनी सी चीज़ है कि आप एटलीस्ट अपनी डायरेक्शन खुद देख सकते हो।
जी।
सबके फ़ोन में ऐप होती है, नहीं है तो डाउनलोड कर लो,
Right.
हम्म, हम्म।
एक ऐप होती है, उसको आप जब अपनी डायरेक्शंस देखो, आप कौन सा फेस बैठ रहे हो, तो डिपेंड करता है उसके हिसाब से। मैं फेंगशुई वगैरह ये सब चीज़ें सपोर्ट नहीं करती फ्रेंकली स्पीकिंग।
हम्म। हम्म।
हम्म।
तो इसमें आपका उस जोन का जो भी डायरेक्शंस आ रही हैं उससे रिलेटेड कुछ कलर्स ऐड कर लो, वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
वर्क प्लेस है तो आपकी ज्ञान की देवी है सरस्वती माँ, ठीक है ना। हम अपनी एक्चुअली प्रॉब्लम पता है क्या है, हम अपनी सभ्यता संस्कृति को भूलते जा रहे हैं,
भूल चुके।
Right.
मॉडर्नाइज इतना ज़्यादा हो गए हैं कि हमें चाहिए तो सब कुछ बट करना कुछ भी नहीं है,
जी।
कुछ नहीं है। हम्म।
ठीक है ना। तो थोड़ा सा वो चीज़ें हमें करनी है क्योंकि हम काम कर रहे हैं, तो
Right.
बिल्कुल।
ज्ञान हमें कहाँ से, काम के लिए भी तो हमें ज्ञान चाहिए ना।
Right.
बिल्कुल।
वो चीज़ें तो उस एरिया की सिर्फ आप डायरेक्शंस ले लो, उसको उन कलर्स के थ्रू थोड़ा सा आप अपना फेसिंग, अगर आपका मान लीजिए वेस्ट आ रहा है, थोड़ा टेढ़ा होके बैठो, आप कोई भी आपका डायरेक्शंस देख लो, उस हिसाब से कोशिश ये करो कि आप नॉर्थ या ईस्ट फेस करके बैठो,
हम्म। हम्म।
Right.
that will be great for you.
Okay.
Right. Ma'am यहाँ पे मेरा एक क्वेश्चन है आपसे कि हमेशा हमने सुना है कि कोई भी डायरेक्शन ख़राब होती है कि किचन का डायरेक्शन यहाँ नहीं होना चाहिए, तो जनरली तोड़ फोड़ करके उसको ठीक किया जाता है कि मतलब ये आप बंद करा दीजिए, ये एंट्री बंद करा दीजिए, तो बिना तोड़ फोड़ के वास्तु दोष हट नहीं सकते हैं।
Hmm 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 hmm
मैं आपसे जानना चाहूँ।
बिल्कुल हट सकता है, हम कोई तोड़फोड़ नहीं कराते।
हम्म।
हम्म, हम्म।
हम्म।
दिल्ली जैसी जगह में अगर लोगों के घर तुड़वाने लगे तो तो लोग कहेंगे जी
हम्म। <laughs>
तो हो गया बस।
नमस्ते है दूर से ही, है ना।
Of course.
नहीं, वो नहीं है। मैं, मेरा, मेरी जो पर्सनल सोच है, मेरी क्लाइंट की पॉकेट इज माइन ना,
हम्म।
हम्म, हम्म।
मैंने वही, उसने इतना पैसा लगा रखा है ऑलरेडी, तो मैं उसका वो, मैं नहीं चाहती कि वो पैसा बर्बाद हो।
हम्म। राइट।
एक किचन बनाने में ढाई से तीन लाख कम से कम भी आपका खर्चा आता है,
जी।
हम्म।
जब आपका पूरा वुडन वर्क एंड ऑल आप कराते हो। सिर्फ एक वास्तु एक्सपर्ट के कहने में कुछ भी नहीं लगता है। मैंने जाके बोल दिया नहीं किचन गलत है, आपको तोड़वानी है, नहीं,
हम्म, हम्म।
नहीं।
This is not the right approach. आप सपोर्ट करने के लिए गए हो, आप उसको परेशान करने के लिए नहीं गए हो ना।
हम्म।
तो उसमें क्या होगा कि वो किस जोन में बनी हुई है, उसके कलर्स के हिसाब से हम उसको बैलेंस करते हैं।
हम्म। ओके।
अब जैसे नॉर्थ की ही किचन के भी हम बात कर रहे थे,
हम्म, हम्म।
हम्म।
फायर एलिमेंट है, तो उसको बैलेंस करने के लिए हम उसमें कुछ ऐसे एलिमेंट्स ऐड करा देते हैं जिससे कि डायरेक्टली उस जोन पे उसका इम्पैक्ट ना आए।
हम्म।
अब जैसे गैस है तो गैस के नीचे हमने कुछ ग्रीन शीट पेस्ट करा दी, ग्रीन पत्थर रखवा दिया। साउथ वेस्ट की अगर मेरी किचन है, मैंने येलो कलर ऐड कर दिया क्योंकि उस डायरेक्शन का कलर है मेरा,
हम्म,
राइट।
ठीक है। तो वो मैं एलिमेंट, उस एलिमेंट को वहां प्रेजेंट करूंगी जिसकी वजह से वो किचन मेरी बैलेंस हो जाएगी।
जी।
तो हम कलर्स के थ्रू, कुछ पत्थरों के थ्रू, मेन सारी वही है, आपके
राइट।
हम्म, हम्म।
कुछ मेटल्स के थ्रू बैलेंस करते हैं, तोड़ा फोड़ी कुछ नहीं होती है।
ओके।
हम्म।
बाकी हाँ, आपके जितने भी पॉट्स हैं, आपके टॉयलेट्स हैं, वो भी आपकी अलग अलग डायरेक्शन के अलग अलग मेटल्स होते हैं।
जी।
आजकल तो टेप्स बहुत अवेलेबल हैं।
हम्म।
बिल्कुल, येलो और रेड टेप का मैं बहुत ज़्यादा एक्चुअली मैं देख रहा हूँ कि लोग कहते हैं अगर आपका वास्तु अकॉर्डिंग टॉयलेट नहीं बना हुआ तो उसमें आप टेपिंग कीजिए येलो या रेड कलर की, तो इस ये क्या है?
हाँ। हम्म। अलग अलग आती हैं, सिर्फ येलो और ब्लू, रेड और हाँ, रेड और येलो ही नहीं है, ब्लू भी आती है, वाइट भी आती है, ग्रीन भी आती है, depends on the zone again.
रेड अधिकतर हमने लोगों को देखी यूज़ करते हुए। जी।
Hmm.
Okay.
आपको वो पर्टिकुलर उस, उसका एलिमेंट लेना है,
हम्म।
हम्म।
पांच एलिमेंट हैं तो पांच कलर की टेप आती है, अवेलेबल है, ठीक है।
जी।
तो वो आपको उस पॉट के चारों तरफ आपको लगानी है, नीचे फ्लोर पे पेस्ट करना है।
हाँ, हाँ।
That is the easiest thing जो हर एक इंसान कर सकता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
हम्म।
जो इससे जो ज़्यादा आपको इम्पैक्टफुल होता है वो होता है कि कटिंग करके आप उस जोन में जो वो मेटल है, अब मान लो साउथ ईस्ट का ही टॉयलेट है,
राइट।
जी।
अब साउथ ईस्ट का टॉयलेट तो ऐसा टॉयलेट आपके पैसों के नुकसान कराता ही कराता है, आपका मार्केट में पैसा फंसने लगता है, मनी रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको आती हैं, आपने किसी को पैसा दे दिया उसने वापस किया नहीं।
जी।
अब साउथ वेस्ट के अगर मुझे टॉयलेट को ट्रीट, सॉरी साउथ ईस्ट के टॉयलेट को अगर मुझे ट्रीट करना है तो आपकी रेड कलर की टेप है सबसे पहले तो ईजीएस्ट उपाय, ठीक है।
जी। ओके। हाँ।
हम्म।
उसके बाद अगर साउथ आप चाहते हो, क्लाइंट तैयार है कि मैं कटिंग करवा के आ, आपको डलवाना चाहता हूँ, तो आप कॉपर की पत्ती डालो उसमें।
अच्छा।
उस वॉशरूम को, वो मेरा क्योंकि साउथ ईस्ट की डायरेक्शन मेरी फायर बेस्ड डायरेक्शन है, थोड़ा सा कुछ फायर लैम्प्स लगा लो, थोड़ा फायर कलर, कलर्स इस तरह के उसके बैलेंस करो कि वो थोड़ा फायर एडअप हो,
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
हम्म।
ताकि वो पॉट की जो नेगेटिविटी है वो कम हो जाए और उस एरिया की पॉजिटिविटी फायर हमारी बैलेंस हो जाए, तो वो इस तरह से होता है।
जी। Esha जी, एक सवाल मेरा और आपसे है कि जैसे अभी थोड़े पहले हम बेडरूम की बात कर रहे थे, बेडरूम में हम देखते हैं ना शीशा भी लगा रहता है, वो घड़ियां भी वॉल पे लगी रहती हैं, तो कहते हैं कि बेड के सामने शीशा नहीं होना चाहिए।
हम्म।
तो वास्तु के अकॉर्डिंग एक बेडरूम में या घर के अंदर शीशा और घड़ियां किस डायरेक्शन में होनी चाहिए?
हम्म। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है आमिर।
हम्म।
नॉर्मली ये मैं ये इतना ज़्यादा देख रही हूँ, इंटीरियर में इतना यूज़ हो रहा है इस टाइम मिरर, तो आ, जो मिरर होता है उसकी रिपल्शन पावर बहुत ज़्यादा हाई होती है, ठीक है।
जी। हाँ जी। जी।
बेडरूम में आपके बेड के सामने तो मिरर बिल्कुल होना ही नहीं चाहिए।
ओके।
क्यों? अब इसके पीछे रीजन क्या है?
रीज़न बिल्कुल पता है।
हम्म।
ये तो हमारे बड़े भी कहते थे। बड़ों की बात सुन ली होती तो शायद आज लोग वास्तु में इतना ज़्यादा परेशान भी नहीं होते,
जी।
राइट।
क्योंकि बड़े जो लोग थे उनको नॉलेज थी, लोग सुनना नहीं चाहते।
बिल्कुल हकीकत है। जी।
तो वो क्या है कि जो मिरर है, रिपल्शन पावर उसकी हाई है। जब आप सोते हो तो आपकी बॉडी जो होती है it's like a dead body. आपको नहीं पता आपके साथ रात में आप जब सुबह उठे तो वापस से आपकी एक वो एक एनर्जी आपके अंदर आई, एक नया दिन शुरू हुआ।
हम्म हम्म।
तो आपका वो जो व्यू, जो लेटे हुए जो उसमें वो दिखाई देता है, दैट्स अ नेगेटिव थिंग, वो नहीं होना चाहिए।
ओके।
दूसरा सेकंड पॉइंट क्या है इसमें जो मैंने प्रैक्टिकली देखा है, मान लीजिए मेरे पैर में ही दिक्कत शुरू हुई और मेरे पैर का ही एक सिर्फ पार्ट मेरा मिरर में दिखाई दे रहा है, वो मल्टीप्लाई होता जाएगा।
जी। हाँ। हाँ।
Mirror is a multiplier.
Okay.
वो दर्द मेरा कम नहीं होगा, वो मल्टीप्लाई होता चला जाएगा।
हम्म हम्म, बढ़ता चला जाएगा। जी जी जी।
दैट्स द थिंग. तो वो बेड में आप सोते हुए, क्योंकि आप जब सो चुके हो तो आप एक वो नेगेटिव उसमें चले जाते हो। जब आप नए दिन उठे, नई ऊर्जा के साथ आप आ, आपने एक दिन स्टार्ट किया, तब वो चीज़ें आपकी वापस से आप एक एनर्जी आपके अंदर आई है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अदरवाइज जब आप सो रहे हो आपको पता होता है आप सो रहे हो तो आपके साथ क्या हो रहा है, you don't know anything, है ना।
नहीं, बिल्कुल नहीं पता होता। यस।
हम्म।
तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। अब बेडरूम में तो बेड के सामने नहीं होनी चाहिए, मगर किसी गलत डायरेक्शन का भी मिरर नहीं होना चाहिए।
जी।
हम्म।
इंटीरियर में एक अभी मेरा पीतमपुरा का ही था, उन्होंने पूरे घर में मिरर ही मिरर, मिरर ही मिरर, हाँ, साउथ साउथ वेस्ट में मिरर, साउथ वेस्ट में मिरर, साउथ में मिरर।
जी।
अरे आप कर क्या रहे हो? मिरर इज अ मल्टीप्लायर. एक नेगेटिव डायरेक्शन में अगर आप लगाओगे तो वो नेगेटिव हो जाएगा।
हम्म हम्म। जी।
अब इसमें और एक नया ज्ञान आया है, लोग क्या कर रहे हैं, साउथ वेस्ट की एंट्री है तो सामने मिरर लगा दो, आपकी एंट्री रिवर्स हो जाएगी, नॉर्थ ईस्ट की हो जाएगी।
हम्म हम्म।
भाई क्यों लगाया?
जी।
हमें किसी ने सजेस्ट किया था सामने लगा दो। अरे साउथ वेस्ट की एंट्री है, ऑलरेडी नेगेटिव एंट्री है, वहां से आपकी नेगेटिविटी आ रही है, मिरर सामने लगा दिया, वो मल्टीप्लाई होके
डबल हो गया।
जी।
आएगी। आप थोड़ा तो सोचो। सिर्फ आपने सिर्फ क्या किया, आपने मैंने गूगल से ज्ञान ले लिया, मैंने आजकल सोशल मीडिया पे इतना सारा ज्ञान है, आधे अधूरे ज्ञान की वजह से लोग इतना ज्यादा परेशान हो रहे हैं।
जी।
राइट।
तो मिरर्स बहुत अच्छे से आप यूज करो,
तो मैम राइट
जी।
बहुत सेंसिटिव चीज है।
राइट डायरेक्शन क्या हो सकती है मिरर लगाने की घर में?
मिरर लगाने की राइट डायरेक्शन होती है नॉर्थ या ईस्ट, और अगर आपका डायगोनल है नॉर्थ ईस्ट, क्योंकि north east is the direction जो कि फुल ऑफ पॉजिटिविटी डायरेक्शन है, उसमें नॉर्थ की भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उसमें आपकी ईस्ट की
नॉर्थ में। ओके। जी। हम्म हम्म हम्म।
ईस्ट की भी।
भी है।
जी।
नहीं लगाना है साउथ में, साउथ वेस्ट में, साउथ साउथ वेस्ट में स्पेशली। इन डायरेक्शन में अगर आप मिरर लगा रहे हो तो वो आपके लिए प्रॉब्लम्स मल्टीप्लाई कर रहा है।
हम्म।
इसके बाद आता है घड़ी का रोल,
जी।
हम्म।
ठीक है।
हम्म हम्म।
घड़ी भी लोग अननोइंगली कहीं भी लगा रहे हैं, है ना।
बिल्कुल।
हम्म।
साउथ की डायरेक्शन, आपका जो समय, घड़ी क्या दिखाती है आपका समय,
जी।
समय।
आपका समय कैसे चलने वाला है। लोगों को लगता है छोटी सी तो चीज़ है, इस पे इतना कितना सोचना, ठीक है।
बिल्कुल।
आप एक घड़ी भी अगर पहन रहे हो तो वो भी सोच समझ के पहनी जाती है। तो आप जी, अब आप जब वहां लगा रहे हो आपके वॉल पे, तो वो डायरेक्शन क्या होनी चाहिए?
अच्छा, हाथ की वॉच। हाँ।
अगेन मेरी नॉर्थ की डायरेक्शन होगी, ईस्ट की डायरेक्शन होगी, कई बार वेस्ट की डायरेक्शन भी होती है, मगर साउथ की डायरेक्शन में अगर आपने अपनी घड़ी लगाई है तो वो समय खराब ही चलने वाला है।
ठीक है। जी। जी।
क्योंकि साउथ की डायरेक्शन से क्यों आपको उस चीज़ का परहेज करना है? क्योंकि साउथ की डायरेक्शन आपकी ये आपकी यम की डायरेक्शन है, रोग की डायरेक्शन है, ऋण की डायरेक्शन है, उस डायरेक्शन को आपको जिस तरह से यूज करना है। बट पॉजिटिव अगर आप देखोगे साउथ के डायरेक्शन से आपको फेम भी आ रहा है, आपको पावर भी मिल रही है, बट यूज करने की बात है, आप
जी। हम्म, हम्म।
हम्म।
उसको कैसे यूज करो। घड़ी के लिए यूज नहीं करना आपको,
जी।
राइट।
घड़ी के लिए अगर आपको यूज करना है तो नॉर्थ है, ईस्ट है, नॉर्थ ईस्ट है और वेस्ट भी आप यूज कर सकते हो, तो कीजिए।
जी। जी।
जी Esha जी, इसी के साथ एक चीज़ और मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आजकल लोग एस्थेटिक बहुत हो रहे हैं,
जी।
हम्म।
सभी लोग अपने रूम्स को पेंट कर रहे हैं बेज और वाइट के साथ, तो क्या सबके लिए ये कलर अच्छे हैं या नहीं हैं?
बिल्कुल।
नहीं, ये मतलब मैं इस चीज से ना, बेज और वाइट के साथ भी अगर आप कर रहे हो तो I am okay, मगर नॉर्मली लोग किसके साथ कर रहे हैं पूरे घर में या वॉशरूम्स में ग्रे कलर के साथ,
हाँ, हाँ।
हम्म।
ब्लैक कलर के साथ,
हम्म, हम्म।
बिल्कुल।
पूरे पूरे वॉशरूम्स ब्लैक हैं, राइट?
बहुत एस्थेटिक। हम्म।
पूछो उनसे तो कहते हैं एस्थेटिक लगता है। <laughs> आपने एस्थेटिक बोला ना, मैं उसी से उस चीज पे आई, एस्थेटिक लगता है मैम।
हाँ, एस्थेटिक। हाँ। जी।
अरे नो, आपका जो वॉशरूम है, आपने कभी सोचा है कि वो एरिया क्या है?
जी।
हम्म।
Washroom is the area of Rahu,
hmm, hmm.
Right.
washroom is the area of negativity.
हम्म।
जो पॉट कभी हम घर के अंदर भी नहीं लगाते थे, आप पुराने किले देखो ना, पैलेसेस देखो आप,
जी।
हम्म।
आपको कहीं आज तक आपने वॉशरूम नहीं देखे होंगे। उसके बाद भी लोगों में नॉलेज थी तो वो घर के बाहर वॉशरूम बनाते थे।
बाहर लगाने लगे।
क्यों?
जी।
कि भैया नेगेटिविटी को घर से बाहर ही रखना है।
हम्म।
आज एक छोटे से फ्लैट में भी छह टॉयलेट होते हैं, ठीक है, उसमें भी आप कलर क्या लगाते हो?
बिल्कुल।
ग्रे, ब्लैक, ठीक है।
ब्लैक।
अब आपने वो नेगेटिविटी, जब एक नेगेटिव एरिया में आप इस तरह के कलर्स लगा रहे हो तो आप नेगेटिविटी और ज्यादा बढ़ा रहे हो।
हम्म।
राइट।
तो वॉशरूम्स में स्पेशली आप ना नॉर्मली लाइट कलर्स आप यूज करो ताकि वो नेगेटिविटी बैलेंस रहे।
हम्म।
हम्म, हम्म।
लाइट कलर्स हमेशा नेगेटिविटी को बैरियर करते हैं और डार्क कलर, ग्रे कलर हो गया, ब्लैक कलर हो गया, ये हमेशा बढ़ाते हैं।
हम्म।
तो अब आपने बोला आपका व्हाइट और बेज पेंट कर रहे हैं,
बेज। जी।
हम्म।
अगर आप बैलेंस फॉर्म में कर रहे हो दैट्स ओके, नो प्रॉब्लम,
हम्म।
राइट।
मगर वो बैलेंस होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बहुत सारा बेज है और व्हाइट बहुत कम है।
हम्म।
हम्म।
कोशिश ही कीजिए कि लाइट कलर ज्यादा हो, डार्क कलर कम हो।
हम्म।
एक क्रीम कलर ऐसा है जो नॉर्मली पूरे घर में आप कहीं भी कर सकते हो, उसके साथ आप उस डायरेक्शन का जो कलर है उसको बैलेंस कर लो, ठीक है।
हम्म। कलर है। अच्छा जी।
तो आप जैसे अब नॉर्थ है तो साथ में ब्लू बैलेंस कर लो, आपका साउथ वेस्ट है आपका बेज ले लो, आपको येलो नॉर्मली लोगों को नहीं चाहिए होता तो अर्धी शेड्स कोई भी कलर आप ले लो, तो वो आपका व्हाइट और बेज से नहीं फर्क पड़ता, फर्क पड़ता है बैलेंसिंग से।
जी। जी।
जी।
जी। तो Esha जी, जैसे कि आपने बताया कि इनको बैलेंस करने से बहुत फ़र्क पड़ता है।
तो
आज के समय में क्या होता है, हस्बैंड वाइफ में झगड़े भी होने लगते हैं।
हम्म।
बहुत से वास्तु एक्सपर्ट्स बताते हैं कि आपका बेडरूम गलत दिशा में है।
हम्म।
तो क्या रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम्स होती हैं, अगर हम एस्ट्रोलॉजी के लेवल से देखें और वास्तु के लेवल से देखें, तो क्या बेडरूम उसका कारण हो सकता है क्या, और, और क्या कुछ कारण हो सकता है?
बिल्कुल हो सकता है, बेडरूम उसका कारण हो सकता है। अभी क्या होता है, वास्तु में सिर्फ तीन दिशाएं हैं
जी।
हम्म।
हम्म।
जिनका आपको ना बेडरूम होना चाहिए ना एंट्री होनी चाहिए स्पेशली।
हम्म।
अब आपका बेडरूम अगर ईस्ट साउथ ईस्ट की डायरेक्शन में है तो डेफिनेटली हस्बैंड वाइफ के बीच में चर्निंग कोई रोक ही नहीं सकता, वो चर्निंग होगी ही होगी।
वो जैसे ही रूम में एंटर करेंगे, और ये मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स में देखा है, सत्रह साल हो गए मुझे काम करते हुए, इतने एक्सपीरियंस है इस चीज़ के कि हमने रूम में एंटर किया, कुछ बात ही नहीं थी, अननेसेसरली की बात पे हमारी बहस होती है।
हम्म। हम्म।
जोन क्या है? ईस्ट साउथ ईस्ट का जोन है, तो चर्निंग तो होनी ही होनी है। कई बार रिलेशन बहुत डिप्रेसिंग है, कहाँ है?
हम्म।
वेस्ट नॉर्थ वेस्ट के डायरेक्शन में आपका, तो वो तो डिप्रेसिंग की डायरेक्शन है, डिप्रेशन की डायरेक्शन है। तो रिलेशनशिप में जो एक स्पार्क होना चाहिए, हस्बैंड वाइफ की रिलेशनशिप है, एक स्पार्क होना चाहिए, वो खत्म हो गया, ठीक है, तो वो नहीं होना चाहिए।
जी। जी।
इसके अलावा तीसरी डायरेक्शन होती है साउथ साउथ वेस्ट।
हम्म।
अब साउथ साउथ वेस्ट में अगर आपका बेडरूम है तो डेफिनेटली आपकी वो तो सब चीजें वहां से डिस्पोज ऑफ हो रही हैं, हेल्थ इश्यूज भी आपको आ रहे हैं।
हम्म।
हम्म।
तो हस्बैंड वाइफ की रिलेशनशिप में आपके बेडरूम का बहुत रोल है, आपकी एंट्री का, घर की एंट्री का बहुत रोल है। अभी साउथ ईस्ट की एंट्री होगी तो ऐसे घरों में चर्निंग कोई रोक ही नहीं सकता, ऐसे घरों में लड़ाई झगड़े तो चलते ही रहेंगे।
हम्म।
तो ये सब चीजें, कलर्स आपने क्या लगाए वो बहुत मैटर करेगा। अगेन आपका अगर बेडरूम है साउथ का, कलर आप ब्लू लगा के बैठे हो तो वो तो वहीं आपने कलर्स से ही पूरा डिसबैलेंस कर दिया उसको, तो ऐसे में हस्बैंड वाइफ की रिलेशनशिप कैसे ओके होगी?
जी।
तो ये सब दिक्कतें आती हैं।
जी।
बिल्कुल Esha जी, जैसे हेल्थ की बात भी अगर हम करें, क्योंकि देखिए वास्तु ना हमारे जीवन से जुड़ा हुआ है,
हम्म।
राइट।
बस लोगों को जानकारी इसकी प्रॉपर नहीं है।
बिल्कुल।
वो सिर्फ इतना जानते हैं कि टॉयलेट गलत दिशा में बना हो या बेडरूम गलत दिशा में, दो तीन चीज़ें ही लोगों को पता है, बट डीपली वो उसमें नहीं गए अभी तक, क्योंकि Astro-Vastu का ज्ञान नहीं उन्हें मिल पाया, जो हम इस पॉडकास्ट में आपके थ्रू दे पा रहे हैं लोगों के लिए।
हम्म। हम्म। राइट।
हम्म।
तो हेल्थ अगर किसी की खराब है तो उसको वास्तु के हिसाब से कैसे देखा जाए? क्या वास्तु का दोष है उसके लिए कुंडली में तब उसकी हेल्थ खराब है, या कोई और रीजन होता है?
इसमें ना अभी मेरे पास एक अभी रिसेंट की बहुत केस हिस्ट्री है,
जी।
हम्म।
आ, यही आपका गाजियाबाद की है। तो उनके यहाँ मैं गई और उन्होंने बहुत अच्छा, बहुत बड़ा बंगला है उनका नॉर्मली।
हाँ।
हम्म।
उनके यहाँ मैं गई तो कुछ नहीं, मेरी नॉर्मली आदत ही नहीं है पहले क्लाइंट से पूछने की, मैं पूरा घर देखने के बाद प्रॉब्लम्स खुद बताती हूँ, कभी भी नहीं।
हम्म।
जी।
मैं अगर पत्री भी देख रही हूँ या घर देख रही हूँ तो मेरा खुद ये होता है कि आप कुछ मत बत-, मुझे बताइए, मैं खुद आपको बताऊंगी
जी।
राइट।
प्रॉब्लम्स क्या होंगी। तो वो भी इतने क्यूरियस होते हैं, तो जब उनका वो लेआउट देखा, उसके बाद मैंने ग्रीडिंग उस पर लगाई, तो उनके एग्जैक्टली ब्रह्म स्थान में सीढ़ियाँ जा रही थी, एग्जैक्टली ब्रह्म स्थान में।
अच्छा। हम्म, हम्म।
अब आप ब्रह्म स्थान की वो जो हमारी बात थी ना अगेन,
जी, जी, जी।
हम्म, राइट।
तो ब्रह्म स्थान में सीढ़ियाँ जा रही थी। मैंने उनसे सिर्फ एक क्वेश्चन पूछा, मैंने कहा आप ये बताइए आपके घर में एक्यूट पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम किसको है?
हम्म, हम्म, हम्म।
तो उनकी, अ, जो मैम, जो वाइफ थी, उनको, अ, पेट का कुछ सीवियर, हाँ बहुत ज़्यादा, वो कुछ, अब मुझे टर्म तो नहीं मालूम एग्जैक्टली याद नहीं आ रही, मतलब वो कुछ था बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है।
जी, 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 जी। हम्म, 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 हम्म।
हम्म।
तब उन्होंने मुझे बोला हाँ मैम मेरा तो ये बहुत ज़्यादा है और अभी डायग्नोस मतलब दो साल पहले ही हुआ है। तो वो चीज़ पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम क्यों, ब्रह्म स्थान हमारे पेट का, हमारे कमर में, इन सब चीज़ों से प्रॉब्लम आपकी आती है।
हाँ, हाँ। जी।
राइट।
दूसरा क्या था, उनका बेडरूम साउथ साउथ वेस्ट का बना हुआ।
हम्म, हम्म।
उसमें क्या चीज़ निकल के आई कि जिस जिसने इस बेडरूम में रहा वो सब <laughs> तो उनका क्या कि अब वो डर गए कि भैया ये हमारे इन लॉज का था, सडनली ऐसा हो गया उनके साथ।
अच्छा। हाँ, हाँ।
तो वो साउथ वेस्ट समझ के साउथ साउथ वेस्ट में रह रहे थे।
जी।
दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप घर की ग्रिडिंग कराओ। आज भी लोग पुराने वास्तु में चल रहे हैं, कोनों कोनों में डायरेक्शंस ढूंढते हैं।
हाँ, हाँ। बिल्कुल।
हम्म।
ये कोना है साउथ वेस्ट का ही कोना होगा, मेरा भैया नॉर्थ फेसिंग घर है तो कोना साउथ वेस्ट होगा, नहीं, आपका वो हिल गया, वो साउथ साउथ वेस्ट आ गया,
हाँ। जी।
हम्म।
तो डिस्पोजल के एरिया में आप सो रहे हो, तुरंत चेंज कर लो वो रूम आप।
हाँ। जी।
तो ये चीज़ आपकी बीमारियां वहां से पता लगती हैं।
हाँ जी।
अब आपको पैरों से रिलेटेड प्रॉब्लम, साउथ वेस्ट की एंट्री है
हम्म।
जी।
तो डायरेक्टली आप क्लाइंट क्लाइंट को आप बोल सकते हो कि भाई साउथ वेस्ट की एंट्री है, प्रॉब्लमेटिक है, घर में पैरों से रिलेटेड प्रॉब्लम होंगी ही होंगी, क्योंकि
जी।
हम्म।
वास्तु पुरुष के पैर उस दिशा में है।
जी।
जी।
तो वो चीज़ें इस तरह से आपकी प्रॉब्लम्स भी उससे पता लगती है।
मैम एक और सवाल है, जैसे कि अब घर की जो डायरेक्शन होती है, रूम्स की, कमरों की, किचन की, वॉशरूम की, सिर्फ वही मैटर करती है या फिर जहाँ पे घर बना है, मिट्टी जो होती है, सॉइल, वो भी मैटर करता है वास्तु में?
हम्म, बहुत मैटर करती है।
हम्म।
अभी मेरे पास रिसेंटली ही, मैं नहीं अगर कहीं जा पा रही हूँ विजिट करने के लिए, तो लोग लेके आते हैं मिट्टी, या फिर हम उसको स्कैन करते हैं और
राइट।
जी।
स्कैनर के थ्रू देखते हैं, या हम उसको पूरा जो हमारा प्रोसेस है उससे हम देखते हैं। लैंड एनर्जी बहुत मैटर करती है।
हम्म, हम्म।
मैं अभी दो दिन पहले ही नेपाल में थी, ठीक है, एक फैक्ट्री की ही मैंने विजिट वहाँ पर जब की, आप यकीन नहीं करोगे, मंदिर के सामने भी ऑरा स्कैनर में एनर्जी नहीं थी, टेन परसेंट भी नहीं थी मंदिर के सामने, जो कि मंदिर के सामने इतनी एनर्जी होती है कि ऑरा स्कैनर 180 डिग्री तक चला जाता है,
जी। मंदिर के सामने भी? जी।
राइट।
बिल्कुल।
ठीक है। तो वो आपका जीरो, क्यों?
जी।
वो मंदिर बना हुआ है वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में, मंदिर के ठीक सामने सेप्टिक टैंक भी आपने बना लिया,
हम्म।
हम्म, हम्म।
हम्म।
ठीक है।
हम्म।
अब आपको मंदिर की एनर्जीज तो आपने खुद, वो एरिया की एनर्जीज तो आपने खुद जीरो कर दी, स्क्रैप पड़ा हुआ है बहुत सारा, कब से पड़ा हुआ है हमने हटाया ही नहीं है, तो वो सारी चीजें, तो आपकी लैंड एनर्जी बहुत मैटर करती है
हम्म।
जी।
भाई। वो चीज आपने बनाई कहाँ है, है मंदिर मगर बनाया आसपास आपने साफ नहीं रखा,
राइट।
जी।
आप सेप्टिक टैंक बनाओगे तो वो कैसे होगा?
हम्म। राइट।
बिल्कुल, मेरा आपसे बस लास्ट क्वेश्चन ही इसे मैं कह सकता हूँ Esha जी, अगर आपसे कोई मिलना चाहे, कंसल्टेंसी का आपका प्रोसेस क्या है? क्योंकि इस पॉडकास्ट को बहुत सारे लोग देख रहे हैं, सबके मन में अब सवाल उठ रहे होंगे नई नई, क्योंकि नई नई चीज़ें निकल कर, मैंने भी आपसे आज जो सुना है बहुत कुछ नया सुना है,
हम्म। हम्म।
हम्म।
तो आपका कंसल्टेंसी का प्रोसेस क्या है?
कंसल्टेंसी का प्रोसेस ऐसे होता है कि पहले तो मैं अपने व्यूअर्स को बता देती हूँ कि मेरी जो भी जितनी भी कंसल्टेंसीज होती हैं उसमें मैं खुद जाती हूँ विजिट करने के लिए, मेरे कोई असिस्टेंट्स नहीं जाते, चाहे वो छोटा सा घर हो, चाहे वो बहुत बड़ी फैक्ट्री हो, कुछ भी हो, क्योंकि मैं लोगों को चाहिए मेरे सत्रह सत्रह साल की नॉलेज, लोगों को मेरी असिस्टेंट्स की नॉलेज नहीं चाहिए, क्योंकि वो इतने साल में जो एक मेरी इंट्यूशन पावर है, क्योंकि मैं जहाँ खड़ी होती हूँ या जहाँ बैठती हूँ वो मेरी एक इंट्यूशन पावर भी होती है, तो मैं खुद विजिट करती हूँ।
जी। ओके। जी। जी। बिल्कुल। जी। जी। जी।
इसमें प्रोसेस ये होता है कि आपने अपनी हमें डेट ऑफ बर्थ डिटेल्स भेजी, उसके बाद आपके पास यदि लेआउट है तो आप हमें शेयर कर दीजिए, नहीं तो हम जब आपकी साइट पे आ रहे हैं हम लेआउट भी अपना खुद बनाते हैं, because I have that interior background, तो वो हम लेआउट भी खुद बनाते हैं, फिर उसको ग्रिडिंग करते हैं डायरेक्शंस के हिसाब से जो मैं वहाँ पर लेती हूँ,
जी। Okay। जी।
हम्म।
फिर उसके बाद उस पर कंसल्टेंसी शुरू होती है।
जी।
हम्म।
तो वो उसमें फिर मैं आपका पूरा का पूरा, फिर उसके साथ आपका एस्ट्रो और वास्तु में बैलेंस करती हूँ।
ओके।
आज की डेट में भी बहुत सारे लोग बोलना शुरू कर दिया है एस्ट्रो और एस्ट्रो वास्तु हम करते हैं,
जी।
हम्म।
बट अभी तक ये नहीं पता कि दोनों को साथ में बैलेंस करना कैसे है।
बिल्कुल।
हम्म।
सिर्फ आपने एस्ट्रोलॉजी चार्ट में से उसके प्लानिटरी की एंट्री उठा ली, that is not your astro vastu.
जी।
हम्म।
सारे प्लैनेट्स को आपके घर में बैलेंस करना, और आपके घर में अगर कोई नेगेटिविटी है तो आपको वो एस्ट्रो के हिसाब से भी कुछ उपाय आते हैं वो बताना,
जी। जी।
राइट।
ये होता है एस्ट्रो वास्तु। तो this is our process.
ji.
इसके बाद जब हम विजिट भी कर लेते हैं तो एक साल का सपोर्ट रहता है क्लाइंट के लिए।
जी।
ऐसा नहीं है कि आज हमने विजिट कर लिया और उसके बाद आ, हम जानते ही नहीं क्लाइंट को, नहीं, मेरी टीम पूरा सपोर्ट करती है।
जी।
उसके बाद भी क्लाइंट को मुझसे बात करनी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप मुझसे बात कर सकते हो, आपकी क्वेरीज हैं आप बाद में भी डिस्कस करो, क्योंकि कई बार आप ही हो, मान लीजिए आपके यहाँ मैंने विजिट की,
जी।
हम्म।
उस टाइम पे कुछ चीज़ें रह गई।
हाँ जी।
नॉर्मली ऐसा होता है कि कई बार लोग फ़ोन ही उठाना बंद कर देते हैं, बाद में मेरी फीस आ गई, मेरा
हम्म हम्म।
हम्म।
काम हो गया। नहीं, हम एक साल का सपोर्ट आपको दे रहे हैं, मतलब देंगे, तो वो पूरा मेरी टीम के थ्रू आपका पूरा कनेक्टेड रहता है,
हम्म हम्म। जी। जी।
राइट।
वो हम आपसे लेते रहते हैं। तो इस तरह से ये पूरा प्रोसेस चलता है।
ओके। जी बिल्कुल। मेरा एक आखिरी क्वेश्चन इस पॉडकास्ट में, इस सत्रह सालों की जो जर्नी रही, क्या चैलेंजेस आपने फेस किए?
बहुत सारे। Being a lady, being a married woman, being a mother, it's a critical journey.
ji.
Right.
ठीक है, क्योंकि मैंने स्टार्ट किया शादी के, आ, मैं I guess मैंने थर्टी की एज में स्टार्ट किया, ठीक है, छोटे छोटे बच्चों के साथ स्टार्ट किया और आ, रात रात भर पढ़ना, दिन में बच्चों को भी टेक केयर करना,
यस। ओके। जी। जी।
हम्म।
सारी चीज़ें करना, विजिट्स भी करना, छोटे छोटे बच्चों के साथ मैनेज करना, फैमिली के साथ मैनेज करना, हस्बैंड की भी कुछ उम्मीदें हैं, फैमिली की भी उम्मीदें हैं, बच्चों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, तो वो मैंने बहुत, और शुरू जो मैंने किया, आज जहाँ बैठी हूँ यहाँ शुरू से तो नहीं बैठी, सत्रह साल में बहुत स्ट्रगल किया है।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी। जी।
राइट।
पूरा पूरा दिन आपने कभी कुछ खाया है, कभी नहीं खाया है, आप भाग रहे हो, मतलब लिटरली वो एक जर्नी मैंने देखी है और लोगों को सेटिस्फाई करके जो खुशी मिलती है वो मैंने फील की है।
जी। बिल्कुल।
अगर मेरे को सामने से ये आ जाता ना कि मैम हमें इससे ये बेनिफिट मिला, और आमिर ये जो है मैंने हर एक इंसान के साथ वन टू वन कनेक्ट किया है।
जी। जी।
राइट।
मेरे अगर आप गूगल पे जाके रिव्यूज़ देखोगे वो सब दिल से जुड़े हुए हैं मेरे, क्योंकि क्या है कि मैं अगर किसी के घर या आप ही के घर आई तो मेरे लिए एक मैं नॉर्मली लोगों की काउंसलिंग भी कर रही होती हूँ,
हाँ जी। जी।
हम्म।
वो मुझे करनी पड़ती है, ठीक है। मैं एक सिर्फ कंसल्टेंट नहीं हूँ, ऊपर वाले ने मुझे चुना है इस चीज़ के लिए, लोगों को सपोर्ट करने के लिए।
जी। बिल्कुल।
ये बहुत कम लोगों के पास है ये शफा।
हम्म हम्म हम्म।
तो मैं तो यही रिक्वेस्ट करूँगी और लोगों से भी कि इसको आप सही तरीके से यूज़ करो, लोगों को गाइड करो, मिसगाइड मत करो।
जी।
राइट।
तो इतनी मैंने ये एक बीइंग अ लेडी, एक और मेरे को बहुत चैलेंज आता है, मैं हर अननोइंग, आप कहीं भी जा रहे हो, मैं इंडिया में भी ट्रैवल कर रही हूँ, बाहर भी ट्रैवल कर रही हूँ, मुझे कैसे क्लाइंट्स मिलने वाले हैं,
जी।
हम्म।
वो भी एक बहुत बड़ा मेरा चैलेंज रहता है। बट इतने साल हो गए मुझे, ये कह लो कि बाय गॉड ग्रेस आज तक मुझे कभी कोई गलत क्लाइंट नहीं मिला।
हम्म, हम्म।
मतलब मेरा इतना अच्छा एक्सपीरियंस है इस चीज़ का।
जी।
मैंने स्ट्रगल तो बहुत किया है, बट हाँ मैंने वो चीज़ कमाई है, मैंने अच्छे क्लाइंट्स भी अर्न किए हैं, उनसे बहुत अच्छे मेरे फ्रेंड्स भी बने हैं और उन्होंने भी ग्रो किया है और उनके साथ मैंने भी ग्रो किया है।
जी। बिल्कुल, स्ट्रगल के बाद ही सक्सेस मिलती है।
राइट।
और आज इस पॉडकास्ट में आपके साथ में मिलकर ना बहुत अच्छा लगा Esha जी, हमें आपने बहुत अच्छी जानकारी हमें दी इस पॉडकास्ट में और हमारे व्यूअर्स को भी बहुत कुछ आज मिलेगा सीखने के लिए।
मुझे भी बहुत अच्छा लगा। बिल्कुल।
तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, हमारे साथ जुड़े आप इस पॉडकास्ट में, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Thank you so
Thank you.
Thank you so
much.
Thank you ma'am.
much.
तो दोस्तों आज का पॉडकास्ट बेहद खास आप सभी के लिए रहा, क्योंकि आज के पॉडकास्ट के अंदर Esha Goel जी ने आपको वास्तु से रिलेटेड वो बातें बताई, वो जानकारियां दी जिससे शायद आज तक हम लोग नहीं जानते थे। तो इस पॉडकास्ट में आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आप Esha जी से कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो डिटेल्स लगातार आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी और आपकी स्क्रीन पर भी चल रही हैं। तो इस पॉडकास्ट में फिर मिलेंगे, नमस्कार।